इस दुबाइक इस तो मैंने सेटल भैक भी लगा दिया और एक टॉप भी लगा दिया विकास जो आज मेरे साथ राइड कर रहे है अप्रॉक्सिमेटली 600 किलोमेटर हमको कवर करना है अब अब फुली आज शाम तक पहुंच जाएं हम लोग जहां भी जा रहे हैं और अब जाक आ रहे हैं एक चोटा सा ब्रेक लेंगे या फिर सुबह के नाश्ते के साथ आपको बताएंगे कि जाक आ रहे हैं और क्यूं जा रहे हैं अब सुमने एक टीब्रेक लिया यहां पर और होपफुली मेरा वाइस आ रहा हो गाउकरी है यह पता नहीं कौन सा टोलना कामेर को सौंज में नहीं आ रहे हैं तो 151 किलेमेटर हो चुका है हमारा अभी तो और भी जाना है टाइम दिखा रहे है अच्छा घासा बैठ रहे है कि मज़ा है अब तक के लिए बैठ जाओ तो यह है बैंगलोर हाइवे और पूने लगब लगब क्रॉस कर लिया है और यहां से सातारा है 100 किलोमेटर के असपास तो मुझे लगता है ढाई घंटे लगने चाहे मैक्सिमम सातारा पहुंचने के लिए क्योंकि जो रोट कंडिशन अभी तक मुझे दिख रही है ऐसी रही तो दो घंटे शाया अच्छा ओहो आगे मुझे टनल भी दिखाई दे रहा है कि टनल अहेड 500 मीटर को सब्सक्राइब पीछे जो एक बड़ी सी गुफा आई थी वह रिकॉर्ड नहीं हुई क्योंकि मेरा गोप्रो ओटोमेटिक बंद हो गया वहुते गजब बेच जती है भाई एक दम गजब गजब सूपर डूपर गजब बेच जती है पूने क्रॉस कर लिया हम लोगों ने और सातारा यहां से है 85 किलीटर के आसपास शायद देड़ गंटे में पहुंच जाएं लेक अच्छा है ना मजा आगया देखके ड्रोन उन रहता तो मजा आता नहीं पूड़ा के यहां पर Steering कितना दूर होगा इतना खुशूरत दख रहा है इसा लग रहा है कि बस वह शेड़ बनाया हूँ और है नहीं माउंठेंट मैंडाइंब इस और अपकर आइन्प करना पड़ेगा नओ आईडिया काौंसे माउंठें है कौंसी लोगेशन पे हो唇ग आति कि क्लाइंडिंग था है कि हम लोग डिसेंड कर रहे हैं कि वेले कि वहां पर लेक भी है कितना खुबसूरत है यारो वाउ बस उतर गया मां तो भी मांटें क्रॉस किया एक तो गोपरो में पता नहीं क्या प्रॉब्लम हो गई है कि वह सिर्फ और सिर्फ दस या पंद्रह सेकेंडी रिकॉर्ड कर रहा है सेटिंग में चेक किया कुछ मिल तो नहीं रहा है उसमें 17 अभी तक क्रॉस नहीं किया था हमने और मेरा जो रियर वील है एक बहुत हार्ड प्लास्टिक था उसका टुकड़ा घुस गया जिसके वज़े से पूरा एर निकल गया और वह जो कट था वह इतना बड़ा था कि ट्रिपल लेयर भी डाल के ट्राइए किया बट फिर भी हवा रुपने का नामी ने ले रही थी अब फिर इसके बाद करें तो क्या करें हम लोग तो वहां पास में होंडा सर्विस सेंटर था वहां गया तो उनके पास टायर नहीं गया लेकिन टायर फिट करने वाला कोई नहीं सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर चुके थे सातारा बट वह प्रॉबलम हुआ और अब देखो टाइम हो रहा है 122 तो पीछे जो होटल में रुके थे हम लोग टाइम थोड़ा चेंज हुए तो इस वज़े से हलका खाना खाय अब आपन दर लेमिटर तो होगा है सातारा क्रॉस करके अब अगला हमारा डेस्नेशन जो होगा वह होगा कोलापुर और अभी टाइम हो रहा है दो बच गया मतलब साढ़े तीन बज कोलापूर फिर कोलापूर से हमको जाना है गोवा टाइम तो लगा बाभा बाए यह रही बाइक विकास चगाजक चल रही है और यह न्यू टायर चेंज हुआ है इसका कलर दिख रहे है और काफी ढूंटे-ढूंटे कैसी जगह मिली च्छाओं मिला आस-पास का लोकेशन भी बहुत अच्छा है तो थोड़ा सा रिष्ट कर लेते हैं आपर इस वक्त हम है को कुलापूर के शुरुआत हो चुकी है शहर में एंट्री करने वाले हैं या नहीं या फिर यह बाइपास ही लेके जाएगा मुंबई के बाद यह पहली जिगह है जहां पर मुझे ट्रैफिक मिला ऐसे मतलब ऐसे ट्रैफिक मिल रहे है जैसे कि पूरा जैसे मुंबई में ल इसकी लेन है वाइट पट्टी बाइकर्स की लेन है इतनी जगें हमको चाहिए हम निकल जाएंगे हमने अलमुष्ट कोलपूर क्रॉस कर लिया है सूरिया से हमने अपडेट लिया वह कहां है कैसे है तो वह दूढ़ सागर वाटरफाल के आसपस रूक रहा है आज पहुंच के और फिर वापस उससे अपडेट लेंगे कि exactly वह कहां रुक रहा है क्योंकि उसका कंफर्म नहीं हो वहां जाएगा और स्टे का चेक करेगा और फिर रुकेगा तो अब हमको टार्गेट रखना है खानापूर का यहां से खानापूर कितना है टोटल 4-4 गंटा है तो चलो खानापूर के लिए आगे बढ़ते हैं शाम तो होई जाएगी तो फिलाहाल हम लोग एंटर कर चुके करनाटका में मैंने मैप में देखा था करनाटका मितला कुछ कुछ ही पार्ट है कुछ किलो मीटर ही है जो हम करनाटका में रहेंगे वाव क्यूट सा पपी 85% टैंक फुल कर लिया अब तो अगला फ्यूल में गुवा में ही फिलप करूंगा 45 मिनिट है अभी संसेट होने में अभी पहल कावी है 42 किलिमेटर के आसपास तो स्टिल सो फार मुझे लगते हैं दस से पंद्रे मिनट में संसेट हो जाएगा तो हमने संसेट शूट किया है होफ़ोली आपको अच्छा ला हुआ संसेट टाइम लैप्स उतना क्लियर नहीं था क्योंकि मैंने मेरे मुबाई से किया तो टाइम हो रहा है च्छे बच के पांच मिनिट स्टार्ट होगे इवनिंग जरनी डे वन ही है और अभी तक हम लोग पहुंचे नहीं है कैमरा करेंगे बंद ओ हो हो क्या खूबसूरत दिख रहा है एकड़म केसरिया हो गया है तो हमने बेल गाउंस से राइट ले लिया है और खानापूर की तरफ बढ़ रहे हैं हम लोग सूरिया से बात हुई और सूरिया को पता चलिया कि हमारा नहीं है कि अब कि अब क्लिमेटर हो गया है 29,995 और मुझे लगते हैं जैसे लेफ्ट लेंगे मेरा 30,000 हो जाएगा इस बाइक में किलमेटर 29,999 लेफ्ट ना ओके यह अंधिरे में 30,000 लोगा लग रहे हैं इससे अगर देख सकते हैं आप लोग बतलब है वास राइड जैसे ही टरन लेंगे हम लोग 30,000 हो जाएगा वेरी गुड वेरी गुड अभी इसका में लोगा एक फोटो जंगल अपने को लग रहे हैं हो सकता है अगल बगल ज सो हम लोग जंगल के रास्ते से निकल गये इस पर आ गया और अभी गाडियों को देखके अच्छा लग रहा है बहुत अच्छा लग रहा है सूर्या से बात हुई है वो लोग पहुंच गया है होटल में वहाँ पर रेस्टोरेंट भी है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है तो यहां पर श्टे करेंगे और वहीं पर खाना खाएंगे तो लोग हमारे लिए रुख रहें खाना काने के लिए तो फाइनली सूर्या आ गया सूर्या की गाड़ी और यह सूर्या का भाई आए तिंक में राइट कही साथ आज का बहुत हैक्तिक था साले एक नंबर बोल रहे तो मैं इसको अभी यहां पर बंद करता हूं फिर आगे चलके थोड़ा फ्रेश होके खोश में आके कुछ बाते करते हैं अब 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 लोग अपने में ही है अब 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 आगे करते हैं